अपने आपको collector मानके और बड़ा आपसर मानके किसान का अपमान कर रही है, हम ये बात को मानेंगे, आप ये बात कर दीजी हमारी करफ से, हमें कोई आतराज नहीं है, या पन ले या नहीं ले, ये ग्या बात होगी, ग्या पन नहीं ले रहे हैं, आप इन से मिल लीजिए, हमक और कुछ नहीं करना है, हमें कोई आतराज नहीं है, अपने काराले में मिलने हैं, हमें आतराज नहीं है, गरवानी होगी, मसल कराबे की विशेष, करदावरी, करवानी होगी, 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 यह आप देख सकते हैं कि इस तरह की हालात नर्मा में बनी हुई है किसान ने भारी खर्च किया है और अब चुगने के दिन वो उदास है रो रहा है उसकी आँखों के अंदर पानी जो है वो सूक नहीं रहा है एसी बुरी आलात उसकी है हम यहाँ पर इसलिए आए हैं कि राजस्तान की सरकार गुलाबी सुंडी और यह जो बरसात हुई है उससे जो नुक्सान हुआ है नर्मे के अंदर गौार, मूंग, मोट, बाजरे के अंदर उसकी विसेश गिर्दावरी करवाए और पचास अजार रुपे परती बिगा के इसाब से किसानों को मुआवजा दिलवाए इसी मांग पर आज हम यहाँ पर आए है तो हमने यह काया कि हम चुनिदा खिसान आए हैं अपना दुख व्यक्त करने के लिए आए हैं अपना दुखड़ा रोने के लिए आए हैं और जिला जिला कलेक्टर अगर किसान से मिलने का समय नहीं निकाल सकते किसान की बात को नहीं सुन सकते तो इस वेवस्ता के लिए पिर तो हम क्या स्किन सब्दों का प्रयोग करें मतलब ये तो एक खाकर्षाहि में भी ऐसा नहीं था रजबाडों के टाईम भी ऐसा नहीं था दुखिया आदमी की सुना जाता है हम प्रेशान धुखी है इसलिए य सबसे इंदर सरकार ने नोन बीटी बीटी कितना है इसलिए किसान आज यहां पे आया है यह मांग अगर गिरदावरी गिराने पर इसमत नहीं है तो आप यह मान सकते हैं कि यह मान जाएंगे यह बीज की वज़े से नुकसान हुआ है आज अनिमानगर के किर्शी भी भागने आज भी लिखा है मेरे पास उनका आया लिखा हुआ कि हमारी कमेटी ने सर्वे कर लिया ये ये दवा जिसने छिड़की उसका नर्मा तो ठीक रह गया और जिन्होंने महंगा और कमबो पलान की दवाएं छिड़की है वहाँ पर नर्मे में अपेक्षाकर्त जादा नुकसान है तो इसलिए बीज कमपणियों के पास भागने के बहुत रस्ते हैं बीज कमपनियों पर सरकार मुग्दमा दर्ज करवाए उनका लाइसेस रद करे उनकी जाँज करे भी कितना मिला जब आपका packet भरा जा रहा है उसमें उसको मापने का यंतर नहीं है उसमें आपके पास मापने के और माप पर यंतर लगाने के अधिकारी मौजूद नहीं है तो क्या पतब 10% जो आपने छूट दी थी वो 9-10% है या BT-10% है यह किसको पता है जिस तरीके से सरसों में ठगी है एक लाख आठ हजार रुपे किविंटल सरसों और किशी भी बाग कह रहा है कि विस्टे सदिया यह कह रहे हैं कि सरसों में हाइब्रिड होता ही नहीं है और हाइब्रिड के नाम पर देश में बीज भिक रहा है तो जब ऐसे गपले हो रहे हैं तो यह बहुरास्ट्रिय कंप जाता थी इसलिए खेत इसलिए खाले अंदर सुन्डी का पर कोप है इसलिए किसान जाये कहां मरे के अंदर प्रसट्र और आैं किसान अलगला गुटों अपनी मांग को लेकर है क्या संधी लड़ा इस यह लड़ने च्याप और ही लगता जहें मुझे लगता है कि सारे नोक किसी संग्थन की अगवाई करने वाला है जो यह कहीं कि मेरे संग्थन में आजाओ मेरे जंडे के नीचे आजाओ हम कह रहे हैं कि किसानी की जंडे के नीचे आजाओ अगर किसानी को बचाना है नहीं तो सरकारों की साजिस है कि यह बूमी बड़ी कंपनियों के पास चली अभी G20 समयलन में भी इस तरह की कोई बात उठी है कि छोटी खेती को बारत के अंदर समाप्त किया जाए और बड़े बड़े जो निगम और कोर्पोरेट घराने है उनको ये दे दिया जाए तो इसलिए हम सब लोगों को हम प्रयास करेंगे कि सारे लोग एक मंच के नीचे आ पारा भी है कि हम आज टिकट दिलाने वाली रेली में तो ज्यादा तकड़े तरीके से जाते हैं और जहां सडा गड़ा नर्मा लेके जाना चाहते हैं वहां पीछे खिजक जाते हैं कि कहीं मेरे वाली सरकार के जुम्मे नहां आ जाए इसलिए यह अमारी कमजोरी है मैं उस को जोईकार करता हूँ ठीक है गुलाबी सुन्डी से परेशान किसानों का प्रतिनी दिमंडल ओम जांगू के ने तरफ्त में कलेक्टर हनमानगार से मिलने पहुंचा था अपनी परेशानी बताना चाहते थे और किसानों को जो नर्मे की फसल का नुक्सान हुआ है उसके ब परेशानी बात नए ग्यापन लेने कलेक्टर पहुंची और नए सभी किसानों को उपर हौल के अंदर बुलाया इसी बीच किसानों ने कहा कि कलेक्टर किसानों की हतेशी नहीं है और पिछले गेट से कलेक्टर अपनी कार को लेकर अरवाना हो गई जिससे किसानों में अब देखो हम शबीस तारी को बापीस उठाएंगे और कलेक्टेड का करेंगे गिराब अब देखना जाई है कि परशासन इस समस्या को लेकर कितना गंबीर होता है किसानों के लिए क्या कुछ कर पाता है जा नहीं कलमनुज के लिए गुरुदेव सिंग सैनी की हनमान गड़ से रिपोर्ट